और अब एक खास खबर नमस्कार लोगस्वर टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ प्रियंग का खबरों में आगे बढ़ेंगे मगर उससे पहले सुर्ख्यों पर इग नज़र जम्मुतवी एक्सप्रेस का ठहराओ बिलासपुर की बज़ाय उसलापुर स्टेशन में समय कम होने से यात्रियों को ट्रेन चड़ने में हो रही परिशानी अंगना 3.0 की शुरुवाद बच्चों को खेल-खेल में दी जाएगी सिक्षा बेमतलब लगे ट्रैफिक सिग्नल से आम जनता हो रही परिशान व्यपारी प्रतिनीधी मंडल ने स्पी को सौपा ग्यापन पुलिस ने निकाला गुंडे बदमाशों का जुलूस आदतन अपराधियों में खौफ पैदा करने खाखी का प्रयास तो ये थे सुर्यारब खबरे विस्तार से दूर्ग जम्मुत अभी एक्सप्रेस में मंगल वार को पैर रखने की जगह तक नहीं दिखी यह ट्रेन 25 अपरेल से सीधे दाधा पारा होते हुए उसलापूर रेलवे स्टेशन से रवाना हुई पहले ही दिन प्रेन में चड़ने के लिए यात्रियों को काफी जद्दू जहत का सामना करना पड़ा दरसल इस ट्रेन को शमिक वर्ग बाहर कमाने खाने जाने के लिए ज़्यादा पसंद करते हैं उसलापूर रेलवे स्टेशन में मंगलवार को बड़ी संख्या में पलायन करने वाले मजदूरों की भीड देखने को मिली जिले के अलग-अलग गाउं से यह मजदूर इस टेशन पहुँचे थे दरसल जम्मुतवी एक्सप्रेस अभिसी मंगलवार से दोर्ग से छूट कर उसलापूर रेलवे स्टेशन होते हुए जम्मुतवी जाने लगी है पहले इस ट्रेन का ठहराओ बिलासपूर इस्टेशन में था लेकिन यातायाद के बड़ते दभाओ को देखते हुए 25 अप्रल से इस ट्रेन को उसलापूर सिफ्ट कर दिया गया है पडिचालना द्रिष्टि कोन से ध्यान में रखते हुए और ट्रैफिक की फैसलिटी को ध्यान में रखते हुए याद्रियों की सुधा को भी ध्यान में रखते हुए एक फैसला लिया गया जिसके तहट जो ट्रेन है रायपूर मंडल से दादा पारा होते हैं विलासपूर इसमस्ते उसलापूर जाती है उन टेर्णों मेंसे चार देर्टरेन को अभी उसलापूर सिफ्ट किया गया, वर ट्रेन आधापार से सिधे उसलापूर जायां उसलापूर से ढाराम हो मंगलवार को यह ट्रेन अपने निर्धारित समय पर उसलापुर रेलवे इस्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर पहुची ट्रेन के आते ही इंतजार में बैठे श्रमिक ट्रेन में चलने के लिए जद्दो जहत करने लगे स्लिपर क्लास में तो इतनी ज़्यादा भेर थी कि यात्रियों को चलने का मौका ही नहीं मिला लोग आपात कलिन खिलकी के माध्यम से ट्रेन के भीतर जाते दिखाई दिये बोगी में चलने के लिए धक्का मुक्की इतनी हुई कि सभी को काफी समस्या हुई पुर्व गोशना के अनुसार 25 अपरेल से बिलासपूर की बजाए उसलापूर स्टेशन में इसका ठहराओ दिया जाने लगा है रुकने के समय में कमी होने के चलते कई यात्री इस ट्रेन में नहीं चड़ पाए जिसके बाद यात्रीयों ने आगे बरती ट्रेन में चेन पुलिंग कर अपनों को ट्रेन में सवार कराते नजर आए आरपीएट के जवानों ने भी सहयो कर यात्रीयों को ट्रेन में चड़ाया जिसके बाद ट्रेन रवाना हुई इस आपधापी में कई यात्रियों के सामान, चपपल, चावल की बुर्या समित अन्य कई चीजे प्लेटफर्म और रेड़वे ट्रेक पर बिखरे नजर आए बले ही ट्रेन के स्टापेज उसलापूर में दिया गया है लेकिन यात्री मांग कर रहे हैं कि कम से कम इस ट्रेन को उसलापूर स्टेशन में 20 मिनट तक रोका जाए ताकि यात्री आराम से सवार होकर सुरक्चित सफर कर सकें इस तरह की आपधापी अगर आगे भी चलती रही तो कभी भी यहां कोई बड़ा हाथ सा हो सकता है मंगलवार से बिलासपूर इल्वे स्टेशन की बजाए उसलापूर से जम्मुतवी ट्रेन प्रवाना हुई लेकिन कई यात्रियों में अभी भी असमंजस की इस्तिती देखी गई दरसल श्रमिक वर्ग बिलासपूर इल्वे स्टेशन में जम्मुतवी ट्रेन पकड़ने पहुँचे थे तब उन्हें पता चला कि यह ट्रेन उसलापूर से रवाना होगी तो यात्री आपधापी में यहां से अन्य साधनों से उसलापूर पहुचे कुछ यात्रियों ने बताया कि उसलापूर स्टेशन में ट्रेनों के स्टॉपेज का समय कम होने की वज़े से वे ट्रेन नहीं पकड़ पाए इसके चलते वह अब बिलासपुर स्टेशन से ही 36 गड़ एक्सप्रेस से अपने गंतवी तक सफर करेंगे उसलापुर रेलवे स्टेशन में अगले माह से एक हवलदार और दो सिपाही तैनाथ हो जाएंगे सुरक्षा की अव्यवस्था चार ट्रेनों के ठहराव को देखते हुए की गई है उसलापुर स्टेशन में ट्रेनों का दबाव बढ़ रहा है लिहाजा यात्रों की संख्या भी बढ़ेगी इस स्थती में अपराधिक कतिविधियों के आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता वर्तमान में यहां आरपीएफ का आउट पोस्ट ही है जी आरपी की ना तो चौकी है ना ही स्टाफ की नेमिट ड्यूटी लगाई जाती है जी आरपी एसपी जी आर ठाकुर ने बताया कि उसलपो रेलवे स्टेशन में अगले माह से एक हवलदार और दो सिपाही की ड्यूटी नेमित लगाई जाएगी उन्होंने बताया जैसे ही ट्रेनिंग से स्टाफ आते हैं यहां अईस्थाईत तोर पर जवानों की तैनाती की जाएगी माताओं के सहयोग से बच्चों का बौधिक विकास करने अंगनमा सिक्षा 3.0 कार्गरम इस सत्र से शुरू किया गया है खेल खेल में संख्या रंगों की पहचान कराना इसका लक्ष है जिसमें स्कूल में प्रवेश करते ही बच्चा आसानी से पढ़ लिख सके पढ़ही तिहार के अंतरगत शास के प्राफिमिक शाला तिफ्रा में अंगनमा शिक्षा 3.0 कार्गरम कायुजन किया गया 36 गड़ में माताओं को जोड़कर बच्चों को घर पर पढ़ाई सीखने में सहोग देने के लिए नए चरण की शुरुआत की गई इसके लिए शिक्षिकाओं ने यहां माताओं को बताया कि वे किस तरह से घरेलू सामान सबजी की माध्यम से बच्चे में प्रारंबिक शिक्षा का बीज बो सकती है यह तरीका खेल खेल में बच्चे को रोचत लगेगा इससे बौधिक विकास में मदद मिले की इसके माध्यम से हम बच्चों को हर चीज सिखा सकते हैं सबजी के माध्यम से चावल डाल के कलर के माध्यम से इससे हम सिख्षा देने के कारण मतब कि मिस्कूल में दाखिल करेंगे तो बच्चे भी हमारे आगे बढ़ेंगे और हमारे सिख्षक हैं वह उनकी सरलता भी होगी, वह भी आगे कर सकते हैं, हमारा स्योग ज्यादा रहेगा फ़र बच्चों के लिए, ये खेल खेल भी हो सकता है, और खेल के बच्चे पढ़ भी सकते हैं, जैसे हम कहें, बैटा आलू ले के आओ, टामाटर ले के आओ, उसका हम कलर बता सकते हैं, ब सकते हैं, कारवण में शिक्षा विभाग के सुनीता पांडे, कृंती साहू, तिफरा हाईर सकेंडरी स्कूल की प्रिंसेपल, मृदुला त्रिपाठी, प्याख्याता, अनिताराज, संकूल समनवैक, सुनील पांडे, रंजीत बेनर जी शामिल हुए आयोजन में माताओं को आवंत्रित किया गया कारकन की सफलता के लिए आंगनबाडी में पढ़ने वाले उनके बच्चों संग प्रशिक्षन दिया जिसे घर पर रोचक धंक से दोराने और इसमें नए प्रयोग करने की सलहा शिक्षकों ने दी बच्चों को माताइक बोलीगी कि याने कितना है गिनो बेटा आलू कितना है इसका कलर क्या है टमाटर कौन से कलर का होता है ये सब सिखाना है उसका कारण ये है आपको बता दू अभी 5 से 6 साल के जो बच्चे हैं जो आंगान मारी में है उनको लाके हमको यहाँ पर एडमीशन कराना रहता है तो वो बच्चे अनभीक न रहते हैं और अनभीक रहने के कारण टीचर कुछ पढ़ाते तो उनको समझ में नहीं आता है तो अभी जो आपका की शिक्षा में महत्पूर योगदान दे रही है अगले चनल 3.0 में कोशिश की जाएगी कि बच्चे रंगो संख्या का घर से ग्यान सीख कर अगामी शिक्षा सत्र से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा इसकोलों में निर्धारत और अपेक्षित इस्तर तक पहुंच सके य अलेक्टर सौरप कुमार ने मंगलवार को मंथन सबाकक्ष में आगामी विधान सबाकोले कर तैयारियों के मत्य नजर निर्वाचन अधिकारियों से आवश्यक जानकार्या ली बैठक में उन्होंने मुख्य मंत्री भुपेश बगेल के ड्रीम प्रोजेक्ट की प्रक्ति क बारे में एक-एक अफसरों से जानकारी हासिल की उन्होंने साफ कहा जो अफसर समय पर कारे पूरा नहीं करेंगे उनके खिलाफ कारवाही की जाएगी मुख्य मंत्री के ड्रीम प्रोजेक्ट में नर्वा गर्वा घुर्वा भूमी हीन आदिवासियों को पट्टा दीना तहसिल कार्यालियों में सिमांकन फौती सहित अन्य लंबित प्रक्रणों का निराकरण किया जाए खास तोर पर उन्होंने अधिकारियों को हिदायत दी की फर्यादी के आविदन पर त्वरित कारवाही सुनिशित किया जाए इस मौके पर बड़ी संख्या में विभाग प्रमुख मौजूद रहे अपरल तक इनके हिद्गराई फाइनलाइज हो जाए इनके स्विटिती आदेश निकल जाए इस संबन में निर्देश दिया है हमारी पेक्षा है एक तारिख को माननी मुख मंत्री ये वीडियो कांफरेंसिंग के मात्यम से विरोजगारों जिनकी विरोजगारी भत्ता स्विटित हुआ है उनको राश्री प्रतान करेंगे उनसे इंटरेक्ट भी करेंगे ताकि उसमें जिले में अधिक से अधिक स्विटित हुआ अनुयाईयों ने कहा, रामानुजाचारी ने जाती वर्ग का भेदभाव मिटा कर सभी प्राणी मात्र के लिए भगवान की भक्ती का मार्ग खुला, सभी को भागवत शर्नागती का उपदेश दिया तुलसी पुष्प अर्चना के बाद गुरू परंपरा स्त्रोत का पाठ कर आर्थी उतारी और भक्तों को प्रशाद वित्रण किया इस अवसर पर प्रदेश धर्माचार रजनीकांत महराज, अभीना गोपाल शरन, शत्रुगर्न कृष्ण दास, शिवा, प्रपन्न मिश्रा, अनि मेश सोनी, गोपाल कृष्ण रामानुज दास, सहित वैश्ण जन उपस्तित रहे मंगलवार की सुपावन दिवस पर हम लोग अपने संप्रदाय के पत्व पतर्सक भगवानसी रामानुज महराज जी का सुंदर प्राकट उस्सो जन्मर्सो हम लोग मना रहे हैं चौक चराहों में लगे ट्राफिक सिगनल शेहर वासियों के लिए परिशानी का कारण बन गए हैं व्यापारियों का एक प्रतिनीधी मंडल पुलिस अधिक्षक से मिला और उन इस्थानों से सिस्टम हटाने मांगी जहां सुविधा के बज़ाय परिशानी खड़ी हो रही है दयालबन से अपॉलो मार्ग तिराहा भारतिय नगर चौक श्रीकांत वर्मा मार्ग पर बना तिराहा गांधी चौक और देवकी नंदन चौक के ट्रैफिक सिगनल पर लोगों को सबसे ज़्यादा परिशानी होती है व्यापारियों की प्रतिनिधी मंडल को लेकर आये शिवा मिश्रा ने कहा उनकी बातों को पुलिस अधिक्षक ने गंभेरता से सुना ग्यापन में बताया कि कुछ चौक चौराहों पर ट्रैफिक सिगनल लगाने से यातायात विवस्था प्रभावित हो रही है इससे यहां खड़े लोगों को बिना वज़ा परिशान होना पड़ रहा है पुलिस अधिक्षक संतोष कुमार से ही निकाहा व्यापारियों की शिकायत मिली है ने सिगनल प्रयोग के तौर पर लगाए है आगे सुरक्षा को ध्यान में रखकर फिर बदल किया जा सकता है इसे नगर निगम और स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहट लगाया जा रहा है स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहट शेर के चौक चौरहों में इंटीग्रेटिट ट्रैफिक सिगनल सिस्टम लगाया गया है कम चोड़ी सड़कों पर ये व्यवस्था फिलहाल लोगों के लिए परिशानी का सबब बना हुआ है कैमरेमेन सतीश साहू के साथ दिलिव जगवानी लोगसो टीवी बिलासपुर नहरु चौख से इंद्रा सेतु के बीच यातयाद का दबाव लगतार बना हुआ है इससे यातयाद बाधित होता है कॉंग्रिस भवन कुदुदंड की ओर से वहनों की भेड़ और मुख्य मार्ग पर इंद्रा सेतु की तरफ जाने वालों से प्रोजाना जाम की इस्थिती निर्मित होती है आलम्या होता है कि आपधापी में ट्रैफिक स्थम जाता है और लोग इसमें फसकर परिशान होते हैं यह भी देखा गया है कि ट्रैफिक बहाल करने पुलिस के जवान यहां मौजूद ना होकर नहरु चौक के आसपास वहनों की चेकिंग में मश्गूल रहते हैं उसलापूर से आनंद नगर राजघराना पहुच मार्ग बनाने की मांग को लेकर मंगलवार को कॉलोनी वासियों ने कलेक्टर सौरप कुमार से गुहार लगाए दरसल उन्होंने कहा कि मंगला चौक से उसलापूर तक सड़क चौड़ी करण का काम किया जा रहा है इसी में कॉलोनी के लिए एप्रोच रोड भी शामिल किया जाए तो लगतार हो रहे हाथ सो से बचा जा सकता है और ब्रिज से नीचे उतरते समय मोड होने और मुखे मार्ग होने के चलते कई बार हाथ से हो चुके हैं इससे पहले भी इस समंध में कलेक्टर को ग्यापन सौपा गया था जिस पर सिमांकन का कारे किया गया लेकिन उसके बाद कारवाही आगे नहीं बढ़ी लेफ्ट साइड से जो एपरोच रोड है उसकी मांग के लिए हम लोग आये थे और पिछली बार भी हमने माननी कलेक्टर मोहदे को इस समंध में आवेदन दिया था लेकिन उस पर कुछ कारवाही हुई है लेकिन उस पर जो गती होनी चाहिए उसी साप से नहीं दिख रही है और चूंकि समय चल रहा है कि उसलापूर्ग उबर विश से लेके सकरी तक अभी पूरी अच्छी तरह से सही समय में मरीजों को बलड नहीं मिलने की वज़े से कई बार जान गवाने पड़ जाती है जबकि रक्त की उपलब्धता शहर के बलड बैंक में रहती है लेकिन इसकी जानकारे ना तो स्वास्त विभाग के पास होती है और नहीं आम जनता के पास जिलेके CMHO डॉक्टर अनिर शिवास्तों ने समस्या का हल निकालने बलड बैंक के संचाल को सहीत रक्तदान शिवर आईजित करने वाली संस्थाओं की बैठकली इस दौरान उन्होंने सभी को हिदायत दी की रक्तदान शिवर लगाने से पहले इसकी जानकारी स्वास्त विभाग को दी जाए साथ ही निर्देश दिया गया की ब्लेड पैंक में रक्त वर्ग की सूची बना कर विभाग को समय समय पर मुहया कराई जाए विलास्तों में दस ब्लड बैंक हैं जो की टग और पूड अफिस द्वारा लाइसेंसी है उन सब का हमने एक मीटिंग बुलाया था क्योंकि हमें बाबार से सिकायत राप्त हो रही थी कि ब्लड बैंक वाले कहें भी सिविर लगा लेते हैं वो उसके लिए हमने इसके मेटिंग बुलाई और उनको एसोपी बतायागी कि आपको किसी प्रोसीज़र के तहद आपको सिविर लगाने से पहले आप हमको इन्फारम करेंगे एक हफ्ता पहले उसके बाद आपके पास जो भी blood unit connect होगा उसकी आप सूची देंगे दोनों ही भाग को कि आपके पास कौन-कौन से ग्रूप के blood ही कठा हुए ताकि जवरत पढ़ने पर लोगों को सूची के अमसार donor उपलद कराये जासे बढ़ेंगे हैं खबरों की ओर मगर इससे पहले सुर्ख्यों पर इकने जड़ जम्मू दवी एक्सप्रेस का ठहरा ओ बिलासपूर की बजाय उसलापूर स्टेशन में समय कम होने से यात्रियों को ट्रेन चड़ने में हो रही परिशानी अंगना 3.0 की शुरुवात बच्चों को खेल-खेल में दी जाएगी सिक्षा बेमतलब लगे ट्रैफिक सिग्नल से आम जनता हो रही परिशान व्यपारी प्रतिनीधी मंडल ने स्पी को सौपा ग्यापन पुलिस ने निकाला गुंडे बदमाशों का जुलूस आदतन अपराधियों में खौफ पैदा करने खाकी का प्रयास पुलिस अधिक्षक संतोष कुमार सींग के निर्देश पर जिले के सबी थानों में गुंडा बदमाशों को तलब किया जा रहा है सरकंडा पुलिस ने करीब 22 गुंडा बदमाशों को पकड़ा जिसमें अच्छा व्यवहार और आचरण वाले गुंडे बदमाशों को समझाईश दी गई पुलिस ने ऐसे लोगों का जुलूस निकाला जो आदतन अपराधी है थाना प्रभारी फैजुल होदा शाह ने बताया कि इस दौरान दो इस्थाई वारंटियों के खिलाफ पी कारवाही की गई है पुलिस इस कारवाही से अपराधियों में देह्शत है पुलिस अधिक्षक मादे विलास्पूर सीजन तोस कुमार सिंग सरके निर्देश पे थाना चेतर के गुंड़ा वदमासों की चेकिंग कई गी जिसमें 22 लोगों को थानी लाया गया जिनके ववहार में थोड़ी सुधार है चेतर में शांती व्यवस्था खराब करने वाले नौ लोगों के खिलाफ सरकंडा पुलिस ने प्रतिबंधात्मक कारवाही की है सभी युवक लगतार अपराधि घटनाओं में पकड़े जा चुके हैं रात्री गश्थ के दौरान पुलिस ने सभी की गिरफतारी कर धारा 159 की कारवाही की है अपराधि प्रवृत्ती के लोगों के खिलाफ पुलिस अपनी निकाहें बनाए हुए हैं जिनके खिलाफ कारवाही जारी है निचात अभ्यान के तहट नशीले पदार्थों के खिलाफ कारवाही तो चल ही रही है मगर अब पुलिस नशा से दूर रहने जागरुप भी कर रही है शासन का आदेश मिलते ही पुलिस इन दिनों पान दुकान संचालकों को समझाईश देते हुई कहा की सिग्रेट और तंबाकू से होने वाली बिमारियों के बारे में लोगों को पता चल सके इसके लिए फ्लैक्स लगाए जाए इसके साथ ही कोटपा अधिनियम के तहट उनका चलान भी काटा सिविल एन पुलिस के सभ्यान से लोगों में जागरुकता आएगी राजिंद्र नगर चौक, मंगला चौक, मुंगेली, नाका और अन्य स्थानों में पुलिस पहुची और नेमों का पालन करने कहा उलंगन करने वाले दुकान संचालकों के खिलाफ कारवाही की बात कही गई शराब लेकर जा रहा युवक उस समय सक्ते में आ गया जब सामने पुलिस को देखा युवक कही भाग पाता, इससे पहले पुलिस उसे चकरभाटा और बिच के पास अपने शिकंजे में ले लिया तलाशी के दौरान युवक के कबजे से लगभग 40 पाव देशी प्लेन शराब पुलिस ने बरामत किया है आरोपी प्रमोद वर्मा चकरभाटा वार्ड नमबर 9 का रहने वाला है जिसके खिलाफ आपकारी एक्ट के तहत कारेवाही की गई है 36 चेमबर ओफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की बिलावसपूर इकाई 30 अप्रेल रविवार को तिफ्रा इस्थित ग्रेंड लोटस होटल में चेमबर गौरो दिवस मनाने जा रहा है वैपारियों में उत्सा भरने और उनके पीच उत्सों मनाने हा कारिक्रम किया जा रहा है दरसल चेमबर ओफ कॉमर्स की जिला इकाई ने अपने सदस्यों की संख्या 377 से बढ़ा कर 1000 पूरी कर ली है इसी उत्सा में यह आईजन किया जा रहा है चेमबर के जिला ध्यक्ष संजय मित्तल और प्रदेश उपाध्यक्ष नौदीब से अरोरा ने बताया की गौरा दिवस के मौब के पर चेमबर के तमाम पदाधिकारियों के अलावा जिले के विभिन समाजिक संग्ठनों का सम्मान किया जाएगा चेमबर गौरा दिवस के रूप में तीस ताइक जिल संडे गैन लोटस में हम बनाने जा रही हुआ जो वियापारियों का असा उत्सव होगा हम बिलास्पूर में आज से कुछ साल पहले 3337 मेंबर थे आज हम 1000 मेंबर पुरे कर चुके वियापार जगत में वियापार को सुचारू से चलाने के लिए कहीं-कहीं जो 56 चेमबर अफ्पूर्स वियापारी की सबसे बड़ी संस्था होती है इस संस्था में जितने लोग अधिक सबीग हुए कहीं-कहीं बेर के तले अप्या को सुरक्षी महस्चिश करते हैं परिवार का इतना बड़ा होना या और तरीके से लोग को जोड़ना ब्रिहस्पती बजार और आसपास फैला कच्रा देखकर यहां आने वालों का सिर्फ चक्रा जाता है निमत उठाव नहीं होने से मवेशी गंदगी फैला देती हैं जिससे शिवाजी प्रतीमा के पास गुजरते वक्त तेज दुर्गंद से लोग हलाकान होते हैं अभी रुक रुक कर बारिश हो रही है जिससे आँ डंप कच्रा गीला होकर सड़ने लगा है ठीक सामने स्कूल है गंदगी और वातावरन में फैले मच्छर मक्यों से पढ़ने आये छोटे बज्जों के स्वास्त पर इसका गंभी रसर पढ़ सकता है कुछ समय से कोरोना संक्रमितों की पहचान में तेजी आई है हमारे आसपास मौझूद गंदगी घर पर उपचार ले रहे कोरोना मरीजों के लिए घातक साबित हो सकती है ब्रहस्पती बजार में फल और सबजी विक्रिता यहां वहां कच्रा फेक देते हैं जिससे आस्तिती निर्मित होती है व्यपार विहार इस्थी तारा मंडल घूमने गए दो नाबालिक बच्चियों के साथ शिड़कानी करने वाले युवक को सिविल लाइन पुलिस ने परिजनों की रिपोर्ट पर गिरफतार किया है पुलिस के अनुसार सिविल लाइन छेतर की रहने वाली दस वर्षी और साथ वर्षी नाबालिक तारा मंडल घूमने गए थी तब ही ओमनगर निवासी जीतू शिवास महा पहुचा और नाबालिकों को सौ रुपय का प्रलोभन दे कर उसके साथ अश्लील हरकत कने लगा बच्चियों के चलाने के बाद युवक महा से भाग निकला जिसे पुलिस ने ग्रफतार कर लिया है तो ये थी हमारी लोक्सवर टीवी की तमाम खबरे अगले पुलिटीम में आप से फिरोगी मुलाकात तपक लिपुलिटीम के साथ प्रयांका को दीजे इजाज़त नमस्कार